एक लड़के ने दो लड़कियों से प्यार किया, दोनों को गर्भवती किया और दोनों को एक एक लड़का पैदा हो जाता है और उसके बाद दोस्तों खुलता है यहाँ पर राज। दो चार गाँव के लोग इकट्ठा होते हैं इसी मामले के ऊपर और फिर यहाँ पर होता है एक अचंभित करने वाला फैसला। आखिर क्या हुआ था इस घटना के अंदर, पूरी सच्चाई जानने के लिए वीडियो को अंत तक ज़रूर देखिए। नमस्कार, मैं हूँ सुदेश कुमार और तिरछी बात चैनल में आपका स्वागत है। यह घटना है छत्तीसगढ़ के गाँव उमला की। गाँव उमला के अंदर रजन सिंह नाम का एक लड़का रहा करता है। रजन सिंह नाम का जो लड़का रहा करता है वह अभी तक तो पढ़ाई लिखाई कर रहा है, लेकिन अब उसके बाद पढ़ाई करने के बाद वह छोटी मोटी नौकरी किया करता है और ये आदिवासी समाज से आता है। रजन सिंह का जो बड़ा भाई है उसकी कुछ दिन पहले शादी होती है बड़े धूमधाम से और उसमें रजन सिंह खूब नाचता है, झूमता है, शराब वगैरह भी पीता है। जब शादी हो जाती है तो शादी के कुछ दिनों के बाद, एक दो साल के बाद अब रजन सिंह की भाभी को बच्चा पैदा होता है। राज रजन सिंह की भाभी को बच्चा पैदा होता है, उसके लिए भी कोई आदमी चाहिए था और यहाँ पर रजन सिंह की कुछ दिन पहले ही अपनी भाभी की छोटी बहन से सगाई हो चुकी थी, जिसका नाम था दुर्गेश्वरी देवी। अब यहाँ पर क्या होता है दोस्तों, जो रजन सिंह की भाभी है वह अपनी बहन को बुलाती है एक तरह से जापे की करने के लिए, यानी कि अपने बच्चे की साफ़ सफ़ाई करने के लिए, क्योंकि बच्चा हुआ था। अब यहाँ पर क्या होता है, रजन सिंह के जो जो सगाई हुई थी जिस लड़की की, जो भाभी की छोटी बहन है दुर्गेश्वरी देवी, उसके घर वाले कहते हैं कि बेटी ऐसे अच्छी नहीं लगती, अभी इसकी सगाई उस घर में हुई है। तो उसकी जो बड़ी बेटी होती है उनकी, वह कह देती है कि मेरे घर में तो आएगी मेरी छोटी बहन, तुम भेज दो इसको मेरे पास। अब दुर्गेश्वरी देवी को वहां पर भेज दिया जाता है। रजन सिंह भी वहीं पर होता है, उससे उस लड़की की सगाई हो चुकी थी, तो तकरीबन महीना भर वह वहां पर रहती है। अब यहाँ पर क्या होता है, रजन सिंह दुर्गेश्वरी देवी को गौर से देखता रहता है। तो यहाँ पर रजन सिंह की जो भाभी होती है वह दुर्गेश्वरी देवी से कहती है अपनी छोटी बहन से कि तू इसके साथ खड़ी हो जाया कर, इससे बात कर लिया कर, ये तेरी तरफ़ देखता रहता है। तो उनको एक कमरा दे दिया जाता है कि तुम्हें जब बात करनी हो तो इस कमरे में बात कर लिया करो, क्योंकि तुम्हारी शादी तो वैसे भी होनी है। अब दोस्तों यहाँ पर रजन सिंह से जो दुर्गेश्वरी देवी है उसकी होने वाली पत्नी, वह एक कमरे में बात करने लगती है और फिर यहाँ पर ये बातें ही नहीं रहती हैं, इन दोनों के बीच में संबंध बनने लगते हैं। यही कहकर कि अब हमारी शादी तो होने ही वाली है, उन दोनों के बीच में संबंध बनने लगते हैं। तो अब दोस्तों यहाँ पर दुर्गेश्वरी देवी के पेट में बच्चा रह जाता है और जब उसके पेट में बच्चा रह जाता है तो उसके जो घर वाले होते हैं वह अपनी बड़ी बेटी से कहते हैं कि हमने कहा नहीं था कि वहां पर मत बुलाओ। तो यहाँ पर बड़ी बेटी फिर से कह देती है कि क्या हो गया, बच्चा हो गया तो फिर भी ये यहीं पर रहेगी, कोई दिक्कत नहीं है, हमें कोई परेशानी नहीं है। अब यहाँ पर धीरे धीरे दुर्गेश्वरी देवी को एक बेटा पैदा हो जाता है जब पूरे महीने हो जाते हैं। उधर जो रजन सिंह था, गांव की एक और लड़की जिसका नाम होता है सन्नोबाई गोटा, जो कि अवारी की रहने वाली थी, उससे भी उसका प्रेम प्रसंग चल रहा था साथ ही साथ में, उसको भी बेटा हो जाता है। उसके घर वाले भी कहते हैं कि भाई ये क्या हो गया, तो वह कहता है कि मैं इससे शादी कर लूंगा, कोई दिक्कत नहीं है। तो उसको भी बेटा हो जाता है और इस लड़की को भी बेटा हो जाता है। अब दो लड़कियों को बेटे हो चुके थे। इस बात का जब खुलासा होता है तो पूरे आदि आदिवासी समाज में एक तरह से तहलका मच जाता है कि इस लड़के ने क्या कर दिया, ऐसा तो नहीं करना चाहिए था। लोग इकट्ठा होते हैं, पंचायत जुड़ती है और यहाँ पर फिर यही फैसला होता है। इन दोनों लड़कियों ने कहा कि हम दोनों एक दूसरे के साथ मिलकर रह लेंगी, क्योंकि हम इसको छोड़ नहीं सकते और हम अब माँ भी बन चुकी हैं, हमारे बच्चे भी हो चुके हैं, अब हम जाएं भी तो कहाँ जाएं। तो यहाँ पर पंचायत यही फैसला करती है कि इनकी अब शादी करा दी जाए। तो यहाँ पर दूल्हा एक होता है और उसकी दुल्हनें दो होती हैं, जो कि बच्चा उनके साथ थे, एक एक लड़का। अब यहाँ पर कार्ड छापे जाते हैं और बड़े धूमधाम से इनकी शादी करवाई जाती है और लोग भी इनको आशीर्वाद देने के लिए दूर दूर के गांव से वहां पर आते हैं। चलो, पंचायत का फैसला तो सही था कि वह लड़कियां जाएंगी कहाँ। क्या यहाँ पर रजन सिंह ने जो किया था यह सही था? दो दो लड़कियों के साथ इस तरह का खिलवाड़ किया। अगर कोई समझदार सी लड़की होती तो उसको बख्शती नहीं। अगर कोई जो कानून को जानने वाली लड़कियां होती हैं, पढ़ी लिखी होती हैं, तो उसको जेल में रखवा देती और उसके साथ बिल्कुल भी शादी नहीं करती। जो शादी से पहले ही धोखा दे रहा है एक दूसरे को, तो वह क्या जीवन भर साथ निभाएगा। लेकिन दोस्तों, यहाँ पर इन लड़कियों ने भी समाज के फैसले को सराखों पर रखा और समाज ने भी यही सोचकर फैसला दिया कि भाई अब ये लड़कियां जाएंगी तो जाएंगी कहाँ, इससे तो अच्छा इसी के साथ रह ले। तो इस तरह से यह फैसला दिया गया था। क्या यह फैसला सही था या फिर यह फैसला गलत था? आप अपनी राय कमेंट बॉक्स में लिख सकते हैं, लोगों के साथ शेयर कर सकते हैं। दोस्तों, अगर आपको हमारा वीडियो अच्छा लगता है तो आप इसको शेयर जरूर कर दिया करें, हम आपके बहुत बहुत आभारी रहेंगे। अगला प्रोग्राम बहुत जल्दी फिर से लेकर आऊंगा किसी सच्ची घटना के ऊपर। तब तक आप खुश रहें, सावधान रहें, रिश्तों की अहमियत को समझें, कभी भी किसी के जीवन के साथ खिलवाड़ ना करें, वरना आपके जीवन के साथ खिलवाड़ कब हो जाएगा पता भी नहीं चलेगा। जय हिंद, जय भारत।